नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर, जहां हम बात करते हैं फैशन, ब्यूटी और लाइफस्टाइल की। तो दोस्तों, Karwachauth आने ही वाला है और मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ पांच डिफरेंट आउटफिट्स शेयर करूं, kind of look book share करूं और Myntra haul slash look book है ये Karwachauth के लिए। I hope आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रहे। इसमें से तीन पीसेस जो है वो नए हैं और मैंने myntra से खरीदे इस साल जब मैं इंडिया गई थी और मैंने उन्हें बचा के रखा था ताकि जब फेस्टिव सीजन आ जाएगा तो मैं आपके साथ एक Lookbook के थ्रू ये आउटफिट्स शेयर कर पाऊँ। और इसके अलावा एक आउटफिट जो मैंने पहन रखा है ये मैंने myntra से ही लिया था, पर ये थोड़ा सा पुराना है, पर Lookbook के तहत अगर मैं बात करूँ तो ये बहुत अप्रोप्रिएट है, फेस्टिवल अप्रोप्रिएट है और इसलिए मैंने इसे इंक्लूड किया है। इसके अलावा एक आउटफिट जो है वो मैंने मीना बाजार अल्फीदी मार्केट से लिया था, वो आपको मैंने अपनी हॉल वीडियो में भी दिखाया था और मैं आपके साथ उस वीडियो को शेयर कर दूंगी, लिंक दे दूंगी उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वो जो आउटफिट है, सूट सेट जो मैंने खरीदा था मार्केट से, वो मैंने अभी तक नहीं पहना है क्योंकि मैंने उसे इस Karwachauth Lookbook के लिए बचा रखा था। तो चलिए आज की वीडियो में मैं आपको पांच आउटफिट्स दिखाती हूँ। Let's get started.
सबसे पहला है ये red suit set by Biba. ये 1899 का पड़ा था मुझे और ये myntra पे अवेलेबल है, आउट ऑफ स्टॉक नहीं है। काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये क्योंकि सूट के ऊपर आगे पीछे पूरा फॉयल प्रिंट है गोल्डन का, जो पैलाजो है वो भी पूरी तरह से प्रिंटेड है, लाल के ऊपर गोल्डन प्रिंट है और जो दुपट्टा है वो प्लेन है, उसमें बॉर्डर आएगा फॉयल प्रिंट में। तो ओवरऑल ये आउटफिट मुझे बहुत अच्छा लगा, Karwachauth अप्रोप्रिएट लगा और इसे मैंने स्टाइल किया पर्ल का चोकर सेट जो मैंने myntra से ही लिया था उसे पहना मैंने, हाथ में अपने चूड़ियाँ डाली लाल और गोल्डन कलर की, फिंगर रिंग मैंने पहनी जो कि मैंने myntra से ही ख़रीदी थी। और कुछ ऐसा दिखता है ये आउटफिट। आप मुझे बताना आपको कैसा लगा, मुझे तो लाजवाब लगा। नेक्स्ट अप है ये ग्रीन कलर का कुर्ता पैलाजो सेट। इसके साथ दुपट्टा नहीं आया था, ये मैंने Sangria ब्रांड से लिया है, सिक्स सेवेंटी फोर रुपीज़ में लिया है मैंने, मुझे तो स्टील डील पे मिली। मैंने इस कुर्ता सेट के साथ अपना बनारसी पिंक कलर का दुपट्टा पहना और आप देख सकते हैं कैसा लग रहा है ये लुक। मुझे काफ़ी अच्छा लगा। कभी-कभी ग्रीन के साथ पिंक ऐसा कॉन्ट्रास्ट शेड आप लेते हैं तो बहुत अच्छा लुक आता है, इसलिए मुझे ये आउटफिट बहुत अच्छा लगा और काफ़ी सुंदर लग रहा है। फेस्टिव सीज़न के हिसाब से तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे। मैंने कानों में अपने एक कुंदन सेट है मेरे पास ज़वेरी पर्ल्स का, उसका इयरिंग डाला और अपने फिंगर में मैंने रिंग डाला जो मैंने शीन से ख़रीदा था। जुत्ती डाली लोकल मार्केट से ली थी मैंने। चूड़ियाँ मैंने पिंक और ग्रीन और गोल्डन का कॉम्बिनेशन बना के डाला। कुर्ता आप देख सकते हैं बहुत अच्छा है, सामने से डोरी दी हुई है और ओवरऑल ये मुझे बहुत सुंदर लगा कॉम्बिनेशन। दिन के टाइम पे तो ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा आउटफिट। आप मुझे बताना आपको कैसा लगा। अब बढ़ते हैं हम अपने तीसरे आउटफिट की तरफ। तो ये मैंने विशुद्ध ब्रांड से लिया है। आज तक जितने भी कपड़े मैंने विशुद्ध ब्रांड से लिए हैं myntra से, बहुत ही अच्छे निकले हैं, मेरी पसंद के हैं। इसका जो कुर्ता पैलाजो सेट है, it comes with a dupatta, contrast dupatta है। अगर आपको ऑफिस जाना है Karwachauth वाले दिन तो ये आप आराम से पहन के जा सकते हैं। मैंने स्टाइलिंग भी उसी हिसाब से की है, आप देख सकते हैं। मैंने अपनी एंगेजमेंट रिंग पहनी है, कंगन पहना है और ड्रॉप इयरिंग्स पर्ल डिटेलिंग की पहनी है, जुत्ती डाली है and that is about it. मैंने ज़्यादा कुछ किया नहीं है, but it looks so good and elegant. Dupatta बहुत ही ज़्यादा अच्छा और हल्का है, आराम से आप कैरी कर सकते हैं थ्रू आउट द डे। तो कुछ ऐसा लग रहा है हमारा ये वाला आउटफिट। चलिए नेक्स्ट आउटफिट की तरफ बढ़ते हैं। मैंने जैसा कि आपको बताया वीडियो के स्टार्टिंग में, ये वाला सूट सेट मेरे पास पहले से था और मैं Lookbook के तहत इसे इंक्लूड करना चाहती थी। बहुत ही सुंदर ड्यूल टोन्ड अनारकली है जो मैंने लिबास ब्रांड का ख़रीदा था myntra से। और डेफिनेटली आपको ऐसे अनारकलीज भी ऑप्ट करने चाहिए Karwachauth में। रेड ग्रीन के अलावा पिंक भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। इस वाले अनारकली में एक ऑरेंज हिंट भी है और जो दुपट्टा है वो नेटवर्क का है, बहुत सुंदर लगता है। और अनारकली फ्लोर लेंथ है, मेरी हाइट फाइव वन है तो उस हिसाब से तो फ्लोर टचिंग ही है लगभग। मैंने झुमकी पहनी थी और बहुत ही अच्छा लगा मुझे ये अनारकली को स्टाइल करना। काफ़ी बेसिक था क्योंकि ये अपने आप में ही एक स्टेटमेंट पीस है, ज़्यादा स्टाइलिंग करने की ज़रूरत पड़ती नहीं है। बहुत अच्छा लगा मुझे ये अनारकली। आप बताना आपको कैसा लगा। तो आखिरी आउटफिट ये है, ये मैंने मीना बाज़ार अल फ़हीदी मार्केट दुबई से लिया है और आपको एक हॉल वीडियो में दिखाया था, बस पहना नहीं था और मैंने इस Lookbook में इसको इंक्लूड किया है। I absolutely love this outfit. ये एक कुर्ता सेट है, इसका जो कुर्ता है उसमें सामने एम्ब्रॉयडरी की हुई है और पीछे भी प्रिंट्स हैं और इसका जो पैंट है वो कंट्रास्टिंग कलर में आता है, गोल्डन टोन का, और सब कुछ कॉटन का है। और जो दुपट्टा है वो भी मरून है विथ गोल्डन प्रिंट। तो ओवरऑल ये आउटफिट बहुत एलिगेंट लगा मुझे। ये थोड़ा डिफरेंट है than what I usually wear. I usually wear anarkalis and all those things. Suit sets इस तरह के मैं बहुत कम पहनती हूँ और इस बार मैं ट्राई करना चाहती थी and I am not even kidding, I am quite liking this type of fit on me. आप मुझे बताना कि आपको ऐसे सूट्स अच्छे लगते हैं या नहीं। और बहुत ही अच्छा लगा। मैंने गले को खाली रखा, डेंटी इयररिंग्स पहने मैंने, वॉच पहनी अपनी जूसी कुटोर की, और बस आप देख सकते हैं मैंने इतना ही स्टाइल किया क्योंकि I really wanted to retain that elegance of this outfit. और बहुत ही अच्छा लगा मुझे इस आउटफिट को पहनकर। Um, जो मैंने लिपस्टिक लगाई है वो एज्ड वाइन लगाई है ब्लू हेवन की। I love this one. Do comment down below कि आपको ये आउटफिट कैसा लगा।
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ऐसी वीडियो देखना पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें। मैं आपसे मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। Take care, bye bye.